Hey guys, it's Mukul Shahima, Ikea Stuff Listings. So the Realme UI has been there for quite a while now and आपको मैंने एक वीडियो में डेकेटेड तरीके से बता दिये था कि Realme UI में आपको क्या-क्या अच्छा देखने को मिलता है, क्या-क्या बुरा है, क्या बग्स है, सब कुछ चीजे आपको बताई थी, Realme ने finally Realme की official website पे ही आपको update पकड़ा दिये कि आपको OTA का वेट करने की जोट नहीं है, आप यहां से zip file को download करो and अपने Realme XT या फिर अपने Realme 3 Pro smartphone में Realme UI को enjoy करो. So उसके बाद जैसी मैंने इस tweet को retweet किया, बहुत सारे लोगों ने मिर को कहा कि आप एक dedicated video बना लो, जिसमें आप एक tutorial डाइब कर दे तो कि कैसे update करना है, क्या क्या हो सकता है, क्या क्या आप problems हा सकती है, तो वो सारे चीजे में आपको इस video में clear कर रहा हूँ. So without waiting any further, let's get started with how to install the Realme UI on Realme XT or the Realme 3 Pro. First of all, Realme UI अगर आपको download करना है, तो कुछ जो आपके दिमाग में questions है, कुछ queries है, उनको मैं clear कर देता हूँ. सबसे पहले, बहुत सारे लोगों ने मिर से question किया, कि अगर हम ऐसे, इस तरीके से Realme UI को download करेंगे, तो हमारा data तो नहीं delete हो जाएगा. Let me tell you something, आपका data बिल्कुल secure रहेगा, कुछ नहीं आपका delete होगा, you don't have to worry about it, it's an official update, कोई आप, you know, third party ROM को flash नहीं कर रहे हैं, official आपकी ROM है, तो आपका data कहीं नहीं जा रहा, so stay rest assured for that. Second question, जो बहुत सारे लोगों ने मिर से पुछा कि, आप कहीं third party से download कर रहे हैं update को, उसके बाद flash कर रहे हैं, तो company क्या करती है, updates को push out करना बंद कर देती है, but there is a difference this time around, यह Realme का official update है, जो कि उन्होंने अपनी website के थिरू हमें send out किया, आप XDA developer से या कहीं पर, कहीं पर जाके आप, you know, एक extra ROM कोई नहीं download कर रहे हो, this is an official ROM from the company itself, so अगर आप इसको install करोगे या flash करोगे, तो ऐसा नहीं है कि आपके future upgrades या updates रुख जाएंगे, आपको वो definitely normal तरीके से ही मिलते रहेंगे OTA की form में, the third question जो बहुत सारा लोगों मेरे से पुछा है, that is the bugs in the Realme UI, let me tell you something, कुछ minor bugs आपको अभी के लिए देखने को मिल सकते हैं, but company मेरे साब से उसमें बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, यह 2-3 bugs जो मेरे को Realme X2 Pro में देखने को मिले थे, वो मने उनको बताई दी थे, already fix वगरा होना शुरू हो चुका है, और सबसे बड़ा बग जो अभी तक मेरे को देखने को मिला है, वो बैटरी लाइफ पे है, यूनो लोग कह रहे हैं, मैंने तो personally ऐसा नोटिस नहीं किया है, but still कुछ लोगों के हिसाब से Realme UI को अपडेट करने के बाद, उनकी बैटरी लाइफ थोड़ सी, यूनो हैंपर हुए उनका बैटरी अब वैकप वैसा नहीं रहा जैसा पहले था, so first of all मैं एक चीज़ क्लेरिफाई कर देता हूँ, जब भी आप नया कुछ OS डाउनलोड करते हैं, तो एक दो चार्जीज में टाइम लगता है इस पर्टिकुलर नए OS को नए स्किन को एड़स्ट करने में, इसका नया power saving feature होगा या mode होगा, उसमें थोड़ा पोर टाइम लग सकता है, तो आगर आप Realme UI को अपडेट कर रहे हैं, तो एकदम conclusion पर मत आई है, दो तीन बार ही अपने phone को charge कीजिए, पूरा उसको discharge कीजिए, उसके बाद जो आपका SOT होगा, that in my opinion will be the actual parameter here, जो ये bug की बात कर रहे हैं कि या Realme UI के बाद battery वगरा hamper होगी है, I have not found that bug in my Realme XT और my Realme X2 Pro whatsoever, so इस चीज के लिए आपको टेंशन लेने की जोथ नहीं है, चोथी चीज जो मेर से बहुत सारे लोगों ने पूछी है, and of course ये पूछना बनता है कि Realme UI में आपको ads देखने को मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं, please understand, as of now Realme ने ads को पुश करना नहीं शूरू किया है, the Realme XT running on Realme UI as of now. अब बात करते हैं, आप Realme UI को Realme XT में install कैसे कर सकते हैं, first of all, what you need to do is, आपको इस पर्टिकुलर लिंक पर जा रहा है, मैं नीचे लिंक लगा रहा हूँ, description में, या फिर आप Twitter पर जा सकते हैं, मैंने वहाँ पर tweet भी कर रहा था, इस लिंक को जब आप खोलेंगे, तो आपको Realme के सारे स्मार्टफोंस वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं, Realme 5, Realme 5i, even the Realme X2, इन सारे स्मार्टफोंस का जो latest update वहाँ शो कर रहा है, वो color OS का शो कर रहा है, जबकि Realme XT और Realme 3 Pro का जो update है, वहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं, वहाँ पर आपको Realme UI देखने को मिल रहा है, आपने उसी को download करना है, जहां तक download की बात है, 3.51 GB का इसका size है, अगर आपके बास एक metered data connection है, आप Gio या Vodafone या कुछ भी use कर रहे हैं, so you'll have to figure out a way to do it, या तो आप दो टकड़ों में कर सकते हैं download, या फिर आप एक unmetered data या फिर Wi-Fi बगारा से download कर सकते हैं, because 3.51 GB is a huge file, so अगर आपके बास 1.5 GB का अगर आपके बास daily data रहता है तो आप download इसको नहीं कर पाएंगे, दूसरी बात मैं आपको एक suggestion दूँगा, अपडेट को हिट करने से पहले, आप अपने फोन को at least 30-40% चार्ज कर लीजिए, because अगर ये 20% से नीचे होगा, तो वो अपडेट होगा नहीं, and you know, you know, it feels very impatient, जब आपके smartphone में update आचुक है और आप update नहीं कर पा रहे है, of course book charging है, but still कल मेरे साथ ऐसा हो था, 10% battery थी and मैंने, you know, update download कर लिया था, I had to wait for some time to charge this phone all the way up to 30% or so, उसके बाद ही में update कर पाया था, तो it's always a good idea to, you know, charge your phone to at least 30% and even before hitting the update, yes, मैंना आपको बताया, आपका कोई data को गयरा, कुछ loss नहीं होगा, आपका कोई sensitive information कोई भी lost नहीं होगी, but still, आपको एक suggestion मैं personal देना चाहूँगा, कि अगर आप कोई भी phone का update कर रहे है, it's always advisable that you keep a backup of your important necessary data, so, अगर आपके पास कोई pictures ऐसी हैं, जो आप नहीं जाते की, कहीं भी delete हो जाएं, या आपके पास कोई file है, या आपके पास कोई password है, जो आपने save करके रखा हुआ है, कुछ भी है, I'll suggest that आप उसका एक backup बना के रखें, आप करते हैं, आप इस zip file को download कीजिए, 3.51 GB की है, तो थोड़ा बहुत time तो अफकोर्स लगेगा, डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, आपके पास दो तरीके हैं, इसको install करने के simple mode, या फिर recovery mode, in either of the cases, the update works just fine, so, simple mode को use करना, मेरे साब से, of course, as the name suggests, will be simpler, आप simple mode को ही use कीजिए, but recovery mode पे पहले हम बात करते हैं, अगर आपको recovery mode से install करना है, realme UI को, so, what you'll have to do is, you'll have to turn off the phone, और उसके बाद आपको power button, और volume down button को, दबा के रखना है कुछ 15 second के लिए, उसके बाद आपको automatically वहाँ पे, you know, ROM को install करने का, flash करने का option आजाएगा, follow the instructions, very easy instructions are there, by the way, आपको ध्यान रखना पड़ेगा, आप touch screen चाहिज यूज नहीं कर सकते हैं, उस टाइम पे आपको buttons पे rely करना पड़ता है, but still, it's a very easy process, English, choose कीजिए, और उसके बाद, phone की जो internal storage है, उसमें जाएगे और locate, जहां पे आपने इस zip file को डाउलोड करके रखा है, press the button और कुछ 15 मिनट में, आपका Realme UI अपडेट हो जाएगा, this is the difficult way, and the easy way is, आप simply जाएगे अपने file manager में, इसको click कीजिए, and hit the update button, और 15 मिनट में, आपका Realme UI तयार, आपको मिलेगा आपके Realme XT, या फिर आपके Realme 3 Pro smartphone में, so there you go guys, this was one of the most easiest tutorials, I believe out there, but इस वीडियो को shoot करते करते मेरे तबाग में, यह idea है कि ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है, जिनके बारे में लोगों को doubts रहती हैं, कि भई इसको कैसे करें, इसको update कैसे करें, downgrade कैसे करें, upgrade कर दिया तो क्या हो जाएगा, क्या नहीं हो जाएगा, and text stuff तो हम रोज बनाती रहते हैं, आपके पास leaks तो रोज करो जाती रहते हैं, but if you want कि मैं ऐसी वीडियो को भी बनाऊ आपके लिए, tutorial videos या फिर particular OS में ऐसी चीज को कैसे करें, root कैसे करें किसी फोन को, do let us know in the comment section down below, या फिर एक poll लगा देते हैं, रहादर आपको poll करके मैं पूछ रहा हूँ कि आप चाहते हैं, अगर कि मैं tutorial videos भी shoot करो आपके लिए, of course आप बता सकते हैं, we can definitely start doing the same. So I hope you like the video and I hope you download the Realme UI on your Realme smartphones and I hope that you enjoy the same. मेरे यहाप से Realme UI is far better than ColorOS in a lot of terms, ColorOS 6 by the way in a lot of terms, वालपेपर वगर आपको नहीं देखने को लेंगे, बहुत सारे फीचर्स हैं, अगर आप फीचर्स को देखना चाहते हैं, once again you can check out a dedicated exclusive video of the Realme UI because उस ताम पे किसी के पास पे यह अप्रेट नहीं था, so it was an exclusive back then, it's not an exclusive anymore, but still if you want to check out that one, you can definitely check out that one as well and do check out our Tech Stuff every day, God bless you all, peace.